ભરૂચનો 14 વર્ષીય અનમોલ શાસ્ત્રી કોન બનેગા કરોડપતિ જુનિયર શોની હોટ સીટ પર પહોંચી લાખોની રકમનો વિજેતા બન્યો છે. ટેલિવિઝનની દુનિયામાં કોન બનેગા કરોડપતિ નામ વર્ષોથી ગુંજતું આવ્યું. શોની પોપ્યુલારીટી અને અમિતાભ બચ્ચન સામે બેસવા સાથે તેના સવાલોનો જવાબ આપવા અનેક લોકો ઈચ્છા કરતા હોય છે. કોન બનેગા કરોડપતિ શો દ્વારા જુનિયર શો કરવામાં આવ્યો હતો, જેમાં દેશના અનેક બાળકોએ ભાગ લીધો, જે વચ્ચેથી પ્રથમ ટોપ 10માં અને બાદમાં હોટ સીટ સુધી ભરૂચનો અનમોલ શાસ્ત્રી પહોંચ્યો હતો. એ બાદ એક અમિતાભ બચ્ચનના કોમ્પ્યુટર સ્ક્રીન દ્વારા પૂછવામાં આવેલ સવાલોના અનમોલે જવાબો આપ્યા હતા. મૂળ મધ્ય પ્રદેશ અને હાલ ભરૂચ જિલ્લાના દહેજની રિલાયન્સ કંપનીના સેફ્ટી ડિપાર્ટમેન્ટમાં કામ કરતા કર્મચારીના પુત્ર અનમોલે આ સિદ્ધિ હાંસલ કરતા પરિવારજનો અને મિત્ર મંડળમાં ખુશીની લહેર જોવા મળી હતી. આપને જણાવી દઈએ કે અનમોલ શાસ્ત્રીએ આ શોમાં 25 લાખની રકમનો વિજેતા બન્યો છે, તેમજ 50 લાખ માટે પૂછવામાં આવેલ એક સવાલનો અનમોલ પાસે યોગ્ય ઉત્તર ન હોવાના કારણે તેણે ગેમ ક્વિટ કરી લીધી હતી. જો કે અનમોલ શાસ્ત્રીની આટલી નાની વયની ઉંમરમાં આટલા અનુભવી સવાલોના જવાબો આપવાની સિદ્ધિને લોકોએ ચોતરફ વખાણી હતી અને શુભેચ્છાઓ પાઠવી હતી.
अ, मेरा नाम अनमोल शास्त्री है।
अच्छा, केबीसी में जाके कैसा लगा?
मुझे केबीसी में जाके बहुत अच्छा लगा। उधर जाके नई नई चीज़ें सीखी, शूटिंग कैसे होती है ये देखी। फिर उसके बाद क्विज़ेस खेलना भी मुझे काफ़ी पसंद है, तो मैं उधर जाके क्विज़ खेला तो मुझे काफ़ी अच्छा लगा।
अच्छा, बिग बी से मिलके कैसा लगा?
बहुत अच्छा लगा। वो इतने बड़े एक्टर हैं, उनसे मिलना बहुत बड़ी बात होती है। और उनके बारे में जैसा कहा गया है कि वो काफ़ी अच्छे नेचर के हैं, तो हाँ, इस दुनिया में सबसे अच्छा नेचर उनका ही है।
अच्छा, केबीसी में जाने के लिए आपने क्या क्या तैयारी की थी?
केबीसी में जाने के लिए पहले तो मैं कुछ वीक क्विज़ के पहले कुछ तैयारी मैं मैंने कुछ ऐसी करी नहीं थी, पर मेरी स्टार्टिंग से ये आदत है कि मैं क्वेश्चंस करता हूँ, मैं डाउट्स पूछता रहता हूँ, तो जो भी मुझे डाउट आता है मैं उसके बारे में इंटरनेट पर सर्च करता हूँ। तो ऐसे सर्च करते करते मेरा काफ़ी नॉलेज बढ़ा। फिर उसके बाद वीक क्विज़ में मैंने खेला तो मुझे काफ़ी अच्छा लगा। जब मैं उसमें सिलेक्ट हुआ तो फिर उसके बाद मैंने हमारी भरूच की एक लाइब्रेरी है, के जे चौकसी लाइब्रेरी, तो वहाँ से मैंने बुक ली और मैंने वो पढ़ी, तो उससे मेरा काफ़ी नॉलेज बढ़ा। फिर उसके अलावा भी मैंने इंटरनेट पर काफ़ी चीज़ें पढ़ी।
अच्छा, आगे का प्लान क्या है आपका?
आ, अभी तो मेरा प्लान है कि मैं बड़े होके एस्ट्रोफिजिसिस्ट बनूं, जिसको आप स्पेस साइंटिस्ट भी बोल सकते हो। और मेरी ये भी इच्छा है कि मैं एक नोबेल प्राइज़ जीतूं। मेरे फेवरेट सब्जेक्ट्स वैसे तो फिज़िक्स, मैथ्स हैं, पर मुझे अभी ज्योग्राफी भी काफ़ी पसंद है, तो आगे का अभी कुछ पता नहीं, पर हाँ अभी तो मुझे एक एस्ट्रोफिजिसिस्ट बनना है।
अच्छा, नोबेल प्राइज़ लेने के लिए कुछ करना पड़ता है क्या करोगे आप?
नोबेल प्राइज़ के लिए जो मेरी फ़ील्ड है एस्ट्रोफिज़िक्स तो उसमें मैं काफ़ी काम करना पसंद करूँगा और उसमें मैं अपना बेस्ट दूँगा और जिसके कारण मैं, मेरी रिसर्च में मैं कुछ अच्छा डेवलपमेंट करूँ, जिससे लोगों का फ़ायदा हो तो इससे मैं एक्सपेक्ट करता हूँ कि मुझे नोबेल प्राइज़ मिले।
अच्छा आपकी उम्र के बच्चों के लिए आप क्या मैसेज देना चाहोगे?
मेरे, मेरी एज के बच्चों के लिए तो मैं यही कहना चाहूँगा कि डाउट पूछना कभी बंद नहीं करना चाहिए हमें। जो भी चीज़ का क्वेश्चन आए अपने दिमाग में, उसके बारे में हमें पूछना चाहिए या उसके बारे में थोड़ा पढ़ना।
नमस्कार साथियों, भरूच की सभी धर्मपरायण और प्रगतिशील जनता को मेरा हार्दिक स्वागत और नमस्कार। मैं आप सब लोगों के सम्मुख मेरे बेटा अनमोल शास्त्री के कारण हुआ हूँ और मुझे बहुत अत्यंत प्रसन्नता हो रही है कि मेरे बेटे ने एक बहुत अच्छा प्रयास किया और पहले प्रयास में वो हॉट सीट पर पहुँचा और वहाँ पर उसने बहुत अच्छा परफॉर्मेंस दिखाकर हमारे गुजरात का नाम रोशन किया, भरूच का नाम रोशन किया, पूरे भारत का नाम रोशन किया।
बिग बी को मिलने का कैसा लगा?
अमिताभ बच्चन जी से मिलने का जो हमको सुवर्ण अवसर मिला, उससे हमको बहुत प्रसन्नता हुई और उनका एक अलग ही व्यक्तित्व है, उनका नेचर जो है वो एक अलग ही तरह का है और वो बहुत ही कोऑपरेटिव। हम जब वहाँ पर सेट पर पहुँचे तो उन्होंने बहुत अच्छे से बात की और हम सबको बहुत कोऑपरेट किया और अनमोल को भी बहुत ही अच्छा लगा।
अच्छा वहाँ जाने का वो कैसे हुआ?
हाँ, मेरा बेटा यहाँ Queen of Angels convent school में पढ़ता है और वहाँ की पढ़ाई जैसा आप जानते हैं बहुत अच्छी है और उसके टीचर्स जो हैं उनका बहुत सहयोग रहा। तो शुरू से ही उनके सहयोग के कारण हमें उसको एक अच्छा बेस मिला और बेस मिलने के कारण वो सब आगे बढ़ा और उसने अपनी पढ़ाई को किया और हर साल वो 90 परसेंट के आसपास ही नंबर लेके आता है और उससे उसकी बेस बना और उसने वहाँ पर अब जो टेस्ट हुए, वेदांतु ऐप हमने डाउनलोड किया और उसमें करीब 20 दिन तक सुबह 11 बजे और शाम को 7 बजे करीब 20-20 क्वेश्चन आते थे। वो जनरल नॉलेज और करंट अफेयर से रिलेटेड थे और उसने उनको सही जवाब दिया और सही जवाब देते हुए वो स्क्रीनिंग हुआ। करीब डेढ़ करोड़ बच्चों ने उसमें भाग लिया था और उसमें से शायद चार चार हज़ार करीब बच्चे सिलेक्ट हुए थे। उसमें उसका एक हज़ार उन्नीसवां नंबर था। तो इस तरह उसके करीब सात आठ राउंड अलग उसके बाद में हुए। उसको रूम में बैठा के वीडियो शूटिंग होती थी और उसको ये इंस्ट्रक्शन दी जाती थी कि आप इधर उधर मत देखिए, अगर आप इधर उधर देखेंगे तो आपके मार्क्स कट जाएंगे। इस तरह से बहुत ही अच्छा स्क्रीनिंग था। उन्होंने पूरे भारत से आठ बच्चों का सिलेक्ट किया था। जैसा कि आप अभी देख ही रहे होंगे कि कुछ बॉम्बे के थे, कुछ बिहार और जम्मू कश्मीर, दिल्ली, मतलब पूरे भारत से था। और मुझे आप सब लोगों के साथ ये शेयर करते गर्व होता है कि हमारे गुजरात से वो अकेला बालक था जिसने वहाँ पर पहुँचा और अपना हॉट सीट पर गया और अपना सब।